कि अब रभी है वाइस इसको नहीं का फिर्स्ट टैप यह है कि हमें डिफेर्ट डिफेरेंट कलर्स की शीट लेनी है चाहिए वह को अवसी भी ब्रेंड की शीट अब सेक्ड्स टैप यह है कि हमें स्केल और एरेजर एंग पैंसल की हैल्प नहीं है और इसमें हमें तू संटीमेंटर के लाइन से किच लिए एक संटीमेटर की लाइन होगी और एक संटीमेंटर की लाइन होगी हमें आप जितना चाहिए उतना कर सकते हैं बड़ अभी जितना आपको हर लाइन एक संटीमेटर करने ताकि बिल्कुल आपका बिल्कुल आपका एक्कम अच्छी से लड़ी बने अच्छी लड़ी बने अच्छी लड़ी आपका बिल्कुल आपका इन पिल्कुल आपका इना हो। झाल तो गाइज अब मैंने सारी शीट्स पे ये लाइन्स ड्रॉव कर ली है और अब टाइम आगे इसे कट करने का तो गाइज अब इसे कट करते हैं डिफरेंट डिफरेंट कर लिए इसको अगर वैसे पेस्ट करेंगे तो कुछ इस तरह की लगेगी और बहुत जादा ब्राइट लग लिए यह एककॉस हमने एकवल साइस शाप स्ट्रिप स कर रखा था इसलिए और आपको बताती हूं इस हर शेप को कैसे बनाना है है यहां यहां कि धषैसले गतऊने में हुदकी दिशिव कज़ने उब दिशिव कर लेंगे जाये है एक है ब सब्सक्रिब करिया अब और tego के मतंद फिफटीन साब घूए उप है और इसे कर रहा है लोख दो हम दो जाहिए प्लोध करे तो फ्लो में आएंगे और इसको कुछ इस तरह से उपर से ही पेस्ट करेंगे तो वह बिल्कुल आंदे से जाएगे और जो नीचे वाला हाट है ना वह बिल्कुल ऐसे दफ सा जाएगा उड़ाइज हमें ग्लू थोड़ी कम लगानी है जब आप ग्लू जाएगे लगाते हो ना तो बाहर बिल्कुल ऐसे वह बोल्ड राती है ग्लू फिर थोड़ा ऐसे काला काला सा बन जाता है और गाइस तो यह रैडी हो चुका इस तरह कैसे के आप को डिफरेंट टाइप्स के स्ट्रिप्स करके दिखाते हैं और आप फूल प्रोसेश दिखाते हूं और कैसे करना है एसे बीए बॉल्ड हो पर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कुछ इस तरह से हमें से अंदर जाइन कर देना है तो वाइस हम मैंने काता उपर तक ही करना है क्योंकि अगर अंदर जाएंगे तो फ्लो में नहीं आएगा वाइस अपको आपको याद रखना है और वाइस हमारी लडी मन के तयार होचको और यूए कुछ तंके ऐसी दिखने है और वाइस मुझे तही लडी वाट अच्छी